नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि बेंगलुरु में अभी हाल ही फिलहाल में छापेमारियां की गई, जिसमें कांग्रेस के करीबी नेता कुछ ठेकेदारों के आसपास करीब 100 करोड़ रुपए जो है बरामद किए गए। एक ठेकेदार के यहाँ से 42 करोड़ रुपए मिले, 23 डब्बों में उसे पैक करके रखा गया था, 500-500 के नोट थे। IT की रेड में भी ये बड़ा खुलासा हुआ है और अब इस मामले को लेकर BJP के नेता और अध्यक्ष jp nadda द्वारा कर्नाटक की कांग्रेस सरकार पर तंज कसा गया है। साथ ही साथ उन्होंने अब कर्नाटक में या यूं कहिए कि कांग्रेस की सरकार को करप्शन का एटीएम बता दिया है। और क्या कुछ कहते नजर आई है jp nadda और क्या कुछ कह, जो आप कह सकते हैं इस मामले को लेकर आ रही प्रतिक्रिया, विस्तार से जानिए। तो आपको बता दें कि jp nadda कह रही है कि कर्नाटक में कांग्रेस के ठेकेदारों से 100 करोड़ मिले हैं, राजस्थान छत्तीसगढ़ को भी करप्शन का एटीएम बना दिया है और अब मध्य प्रदेश और तेलंगाना पर इनकी नजर है। तो भाजपा अध्यक्ष jp nadda ने कर्नाटक के बेंगलुरु में कांग्रेस नेताओं के करीबियों के घर से सीबीआई की रेड में 100 करोड़ से ज्यादा कैश मिलने का दावा किया है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट लिखा कि कर्नाटक की घटना बेहद शर्मनाक है, यह राज्य के मतदाता के साथ घिनौना मजाक है। jp nadda ने कहा, यह कांग्रेस के भ्रष्टाचारी डीएनए का महज एक छोटा सा नमूना मात्र है। कांग्रेस ने छत्तीसगढ़ और राजस्थान को भी करप्शन का एटीएम बना दिया है। अब मध्य प्रदेश और तेलंगाना को भी ऐसा ही एटीएम बनाकर जनता की गाढ़ी कमाई को लूटना चाहती है। कांग्रेस और करप्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। jp nadda ने कहा कि कांग्रेस और करप्शन एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कांग्रेस को वादे करने की कला में महारत हासिल है। अब यह पार्टी एक कदम आगे बढ़कर वादों के बदले में गारंटी देने लगी है। कांग्रेस लूट की ही गारंटी दे सकती है। मध्य प्रदेश और तेलंगाना की सत्ता में आने का सपना देख रही है ताकि वो गरीबों के कल्याण और विकास का पैसा लूट सके। उन्होंने कर्नाटक में पिछले दिनों आयकर विभाग की छापेमारियों में कुछ ठेकेदारों से 100 करोड़ रुपए से भी अधिक की वसूली का हवाला देते हुए कहा, यह शर्मनाक होने के साथ साथ मतदाताओं के साथ घिनौना मजाक है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर कहा, कांग्रेस पार्टी को वादे करने की कला में महारत हासिल है। यह पार्टी एक कदम आगे बढ़कर वादों के बदले अब गारंटी देने लगी है। कर्नाटक में ठेकेदारों के घरों से 100 करोड़ से अधिक की नकदी मिलने का खुलासा हुआ, जो बेहद शर्मनाक है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और भ्रष्टाचार एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कांग्रेस सरकारों ने छत्तीसगढ़, राजस्थान को भी करप्शन का एटीएम बना दिया है।
भाजपा अध्यक्ष ने आरोप लगाया कि कांग्रेस पार्टी तेलंगाना और मध्य प्रदेश को भी ऐसा ही एटीएम बनाकर जनता की गाड़ी कमाई को लूटना चाहती है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना और मध्य प्रदेश को भी अपना एटीएम बनाने के लिए कांग्रेस इन दोनों राज्यों में आने के सपने को पाल रही है। उन्होंने आरोप लगाया कि सिर्फ कांग्रेस ही लूट की गारंटी दे सकती है। भाजपा अध्यक्ष ने दावा किया कि कर्नाटक में जब से सत्ता में आई है तभी से राज्य में भ्रष्टाचार काफी तेजी से बढ़ा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की गारंटी हमेशा से ही भ्रष्टाचार की गारंटी रही है। यह कर्नाटक का दुर्भाग्य है कि कांग्रेस सरकार ने इसे मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन, आगामी चुनावों के लिए पैसे जुटाने का एटीएम बना दिया है। जाहिर है कि कांग्रेस जो गारंटी दे सकती है वो हमेशा भ्रष्टाचार की गारंटी है। भाजपा नेता बसवराज बोम्मई ने भी कांग्रेस सरकार और कुछ ठेकेदारों को मिल, पर, पर मिलकर राज्य को लूटने का आरोप लगाया था और आयकर विभाग की तलाशी के दौरान बरामद अवैध धन की ईडी और सीबीआई जांच की भी मांग की थी। पूर्व मुख्यमंत्री बोम्मई की सरकार पर ठेकेदारों के उनके चालीस फीसदी कमीशन लेने का आरोप लगाया था और अब वो ठेकेदार संघ को भी कांग्रेस सरकार का कमीशन संग्रह केंद्र करार दे चुके हैं। बता दें आपको, सूत्रों ने बताया था कि आयकर अधिकारियों ने कुछ ठेकेदारों की संपत्ति की तलाशी ली, जहां उन्होंने शहर के एक ठेकेदार से जुड़ी संपत्तियों के कई बक्सों में छिपा कर रखा गया भारी मात्रा में धन बरामद किया। जब्ती का जिक्र करते हुए बोम्मई ने आरोप लगाया था कि नई सरकार के सत्ता में आने के बाद से अधिकारी के तबादले सहित हर चीज में भ्रष्टाचार हुआ है। उन्होंने कांग्रेस सरकार पर कर्नाटक को लूटने का आरोप लगाया। उन्होंने सरकार पर कहा कि वह पांच राज्यों में आगामी चुनावों के लिए धन मुहैया कराने के लिए कांग्रेस पार्टी का एटीएम बन गई है। बोम्मई ने यह भी दावा किया था कि यह कर्नाटक की अब तक की सबसे भ्रष्ट सरकार है। उन्होंने कहा था कि भ्रष्टाचार गांव से लेकर विधानसौध तक देखा जा सकता है और यह खुलेआम चल रहा है। नकदी की जब्ती के बारे में उन्होंने कहा था कि यह पहली बार है कि ठेकेदारों को लंबित बिल के पैसे जारी करने के तुरंत बाद किसी ठेकेदार से जुड़े घर से भारी मात्रा में राशि बरामद की गई है। उन्होंने दावा किया था कि इससे साबित हो गया है कि सरकार को बिलों को मंजूरी देने के लिए दस फीसदी कमीशन मिला। अगर कुछ और ठेकेदारों पर छापे मारे जाते हैं तो अधिक कमीशन राशि सामने आएगी। उन्होंने आगे कहा था कि अगर मुख्यमंत्री की इसमें कोई भूमिका नहीं तो उन्हें इस मामले को लोकायुक्त या खुद siddaramaiah द्वारा गठित न्यायमूर्ति नागमोहन दास आयोग के पास भेजना चाहिए, जो इस आरोप की जांच कर रहा है कि पिछली भाजपा सरकार ने ठेकेदारों से चालीस फीसदी कमीशन एकत्र किया था या नहीं। उन्होंने प्रदेश कांग्रेस के नेताओं पर पांच राज्यों में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए एटीएम की तरह काम करने का भी आरोप लगाते हुए कहा था कि उन्हें भ्रष्टाचार के बारे में बात करने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। यही नहीं, आपको बता दें कि BJP नेता सीटी रवि ने भी कांग्रेस को लेकर अपने बयान रह दिए हैं। क्या कहते नजर आए वो जरा सुनिए।
ये कांग्रेस सरकार है, भ्रष्ट सरकार है। ये कांग्रेस सरकार के जैसे भ्रष्ट सरकार नहीं है। चार महीने के सभी बाहर आया है आया है। हर दिन हर दिन कांग्रेस है तो हर दिन घोटाला है। हर दिन का घोटाला के वजह से आप देखा है ना, एक कॉन्ट्रैक्टदार के घर में चालीस करोड़ और दूसरा के घर में फोर्टी टू करोड़। उसका मामला क्या है, सब सब कुछ बाहर आएगा।
जैसा कि आपने सुना, उन्होंने कहा कि जहां जहां कांग्रेस होगी वहां वहां भ्रष्टाचार होगा ही, क्योंकि वो भ्रष्टाचार करने में माहिर है। तो वही दूसरी तरफ आयकर विभाग की अगर हम बात करें, जिस छापेमारी की हम बात कर रहे हैं उसके बारे में भी हम आपको थोड़ा बता देते हैं। तो आयकर विभाग ने कर्नाटक में कुछ ठेकेदारों और उनके जुड़े लोगों के यहाँ बयालीस करोड़ रुपए से ज्यादा का कैश बरामद किया था। आधिकारिक सूत्रों ने यह कहा था कि IT की जो है कार्रवाई उस वक्त चल रही थी, कैश काफी ज्यादा था, नोट गिनने वाली मशीन मंगवाई गई। उसके बाद यह कहा गया कि कैश कर्नाटक की राजधानी के एक आवासीय परिसर में मिला, जहां कोई रह नहीं रहा था। यह कैश कार्डबोर्ड बॉक्स में जो है रखा गया था। इस मामले को लेकर भाजपा के नेता पूर्व उप मुख्यमंत्री सी एन अश्वत्थ नारायण ने भी कांग्रेस सरकार पर निशाना साधा था और आरोप लगाया था कि कांग्रेस ने यह रकम आगामी विधानसभा चुनाव के लिए ठेकेदारों से कमीशन के रूप में ली और यह बहुत मामूली रकम है जिसे आयकर विभाग ने पकड़ा, यह सिर्फ नमूना है। भाजपा नेता और एमएलसी एन रवि कुमार ने भी दावा किया था कि ठेकेदार से वसूली कर जमा की गई राशि में से जो IT ने पकड़ी वो बयालीस करोड़ रुपए, इनमें से 500 के नोट शामिल है जिन्हें तेईस बक्सों में रखा गया था। और ये बातें भी सामने आ रही है कि यह कैश तेलंगाना चुनाव के लिए इकट्ठा किया गया था। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि यह कैश ठेकेदारों से लंबित 650 करोड़ रुपए के भुगतान के लिए कमीशन के रूप में लिया गया। रवि कुमार ने इस मामले की जांच की भी मांग की थी। कई अन्य भाजपा नेताओं ने भी कांग्रेस किसी तरह के आरोप लगाए थे और इस मामले को लेकर कर्नाटक के मुख्यमंत्री siddaramaiah ने कहा था कि आरोप निराधार है, किसी ने किसी से पैसे नहीं मांगे। आरोप लगाने वाले के पास क्या सबूत है, क्या भाजपा के लोग ही ऐसा कर रहे हैं? और ये उप मुख्यमंत्री DK shivakumar ने कहा था कि इस मामले में राजनीति हो रही, हम भी जानते हैं कि छत्तीसगढ़, तेलंगाना और अन्य राज्यों में क्या हो रहा है। जहां BJP सत्ता में है वहां कुछ नहीं होगा, जहां BJP सत्ता में नहीं है वहां ऐसी चीजें होती है, ऐसे आरोप लगाते हैं। कर्नाटक राज्य ठेकेदार संघ के अध्यक्ष डी के पन्ना से, से ने भी कहा कि ठेकेदार आठ साल से किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में शामिल नहीं है था, उसके पास कृषि के साथ कई अन्य बिजनेस थे। उन्होंने कहा कि कानून अपना काम जो है करेगा। तेलंगाना के मंत्री हरीश राव ने इस मामले से चुनाव से जुड़ते हुए कहा था कि कांग्रेस ने यह पैसा बेंगलुरु के बिल्डरों, सोना व्यापारियों से कमीशन के रूप में इकट्ठा किया। इसे तेलंगाना विधानसभा चुनाव में भेजा जाना था। कांग्रेस ने पंद्रह सौ करोड़ रुपए खर्च करना था, जिसे लेकर अभी तैयारियां हो रही थी। हरीश राव ने यह भी कहा था कि IT team ने ठेकेदार जो है अंबिकापति के यहाँ भी छापा मारा। अंबिकापति के कर्नाटक में पिछली BJP सरकार पर चालीस प्रतिशत कमीशन लेने का आरोप लगाया था। आयकर विभाग के छापे में बयालीस करोड़ रुपए का कैश मिला। बिस्तर के नीचे तेईस बक्से में बयालीस करोड़ रुपए के पांच सौ के नोट रखे हुए थे। पहले चालीस प्रतिशत कमीशन था, सरकार अब पचास प्रतिशत कमीशन जो है ले रही है। तो वहीं jp nadda ने भी जिस तरीके की बातें कही, उनके कई सारे BJP नेता हैं जो उनके बयान को रिट्वीट करते नजर आए, यानी वापस से रिपोस्ट करते नजर आए और रिपोस्ट करके उन्होंने भी सेम बातें कही और कर्नाटक की कांग्रेस सरकार पर निशाना साधते हुए नजर आए और उन्हें भ्रष्टाचार का एसीएम, जो है एटीएम मशीन बता दिया। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।